हेलो दोस्तों स्वागता आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अराध्या अरेस एकेडमी में दोस्तों राजस्तान पुलिस कॉंस्टेबल बरती परिक्षा राजस्तान रेट बरती परिक्षा और राजस्तान पटवार बरती परिक्षा के लिए राजस्तान जोग्राफिक की कलास से श्टार्ट की गए थी जिसमें अपनी 9 कलास है वो कंप्लीट हो चुकी है आज दोस्तों इसमें 10 नंबर की कलास है और आज अपना सबसे इंपोडेंट टोपिक आता है इसमें जलवायू का ठीक है अपने दोस्तो राजस्तान की जोगराफिय में दो टोपिक कम्प्लेट कर लिए एक तो राजस्तान की इस्तती एवं विस्तार और एक दोस्तो राजस्तान के भोत्तिक प्रदेश ठीक है नो कलासों के अंदर अपने ये पढ़ लिया है ठीक है वीडियो दोस्तो आपक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बैल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और शेर भी जरूर करना है, अगर आपने पिछली क्लासे नहीं देखिये हैं, तो आप प्ले लिस्ट में जाएए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, राजस्तान बुगल के नाम देखो अपना टोपिक है इसमें जल्वायू, ठीक है, तो जल्वायू में अपन क्या क्या बढ़ेंगे, तो देखो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे जल्वायू में जल्वायू किसे का जाता है, ठीक है, जल्वायू किसे का जाता है, दूसरे नमबर में पढ़ेंगे परका तो दोस्तों अपन ये चार चीज पढ़ेंगे जलवायू के अंदर जिसमें आज शुरुआत की जो दो चीज है जलवायू किसे का जाता है और जलवायू के परकार और वर्गी करण ठीक है ये अपन पढ़ेंगे आज बाकी के दो हैं ये कल पढ़ेंगे ठीक है तो दोस्तों सबसे पहले जलवायू किसे कहते हैं तो देखो नमबर A. ठीक है तो देखो वायू मंडल यह अपना पूरा पर्त्वी है वायू मंडल है ठीक है तो देखो दिर्ग कालीन गटनाए जलवायू कहलाती है ठीक है तो दोस्तो दिर्ग कालीन गटनाएं जलवायू कहलाती है और अल्प कालीन गटनाएं मोसम कहलाती है यानि कि अचानक परिवर्तन हो जाए तो उसको मोसम कहते हैं जैसे कि दिन बरबादल है वो साफ रहते हैं और अचानक से बारिस का माहूल बन जाता है ठीक है बारिस आ जाती है तो उसको कहते हैं मोसम ठीक है उसको क्या कहते हैं मोसम तो देखो परत्वी के चारो और वायू मंडल को दिर्ग कालीन गटनाओं को जलवायू कहते हैं ठीक ह देखो जलवायू का निर्धारन तीस वर्षों की ओसत दसाओं के आदार पर किया जाता है तो जलवायू का निर्धारन है वो तीस वर्षों की ओसत दसाओं के आदार पर किया जाता है जलवायू का वर्गी करण है याद रखना दोस्तो इस चीज़ को ठीक है देखो चारो और वायू मंडल की जो अल्प कालीन गटनाई है ठीक है यानि कि अचानक परीवर्तन आ जाता है तो उसे क्या कहते हैं मोसम कहते हैं ठीक है अब देखो यह तो गया अपना एपोइंट कंप्लीट के जलवायू किसे कहते हैं आप सभी को पता भी चल गया होगा तो दोस् मों ठीक है उपर इउपर सीथ कटीबंद साड़े 6.006 डिगरी के उपर देखो ठीक है फिर दोस्तों आपको यहाँ पे दि rocks गजर्ती है ये गजर्ती है उसके बाद में दोस्तों उसन कटी बंद आजाता है, फिर 0 degree यानि कि भूमत दे रेखा, ठीक है, अब दोस्तों देखो, ये तो आपको पता चल गया होगा, कर सीथ कटी बंद और सीटोसन कटी बंद, और साढ़े 23 degree, ठीक है, अब देखो राजस्तान की स्तती, राजस्तान के अगर स्तती देखें, तो सितोषन कटीबंद के अंदर 32 जिले आते हैं सितोषन कटीबंद के अंदर कितने जिले आते हैं 32 और उसन कटीबंद के अंदर कुन सा जिला आता है तो वो बांसवडा यानि कि 33 जिले हैं जिसमें सितोषन कटीबंद में 32 जिले आते हैं और उश्न कटिबंद में सिर्फ और शिरफ एक जिला जिसका नाम है बासवडा, ठीक है? अब देखो जलवायू वर्गी करण पढ़ेंगे अपन सी भाग में, ठीक है? जलवायू वर्गी करण, तू देखो जलवायू वर्गी करण को दोस्तों दो भागों में बाटा गया है एक है सामाने जल्वायू वर्गी करण दूसरा है व्यक्तिकत जल्वायू वर्गी करण ठीक है तो देखो सामाने जल्वायू वर्गी करण में दोस्तो इसके कितने परकार है तो इसके पांच परकार है ठीक है आधार यानि कि ये सामाने जल्वायू वर्गी करण है इसका सथार है वह एक देखें तो दोस्तों वागों में बाटा गया है विक्तिकत जल्वायू वर्गी हरन pupil को इसमें देखो राजस्टान की जल्वायू की बात ओओ यहां पर, ठीक है, तो राजस्तान में देखो, यहां पर कोपेन, टिवार्थो और थोंटवेट, यह अपन तीन वेक्तिगत जलवायू वर्गी करण इसमें पढ़ेंगे, ठीक है, यह तीन जलवायू वर्गी करण पढ़ेंगे अपन, कोपेन, टिवार्थो और थोंटवेट कोपेन ने दोस्तों राजस्तान की जलवायों को चार भागों में बाटा है ठीक है और उसका आधार क्या माना है उसका आधार माना है वनस्पती ठीक है क्या माना है वनस्पती तिवार्थों ने दोस्तों राजस्तान की जलवायों को भी चार भागों में बाटा गया है और आ आदार माना है जलवायू का वो क्या माना है? तापमान, वास्पिकरण और वर्षा ये तीन माने है थैंट वेट ने, ठीक है? अब आगे देखो दोस्तों जलवायू का सामाने वर्गी करन पड़ेंगे फिर उसके बाद में जो व्यक्तिकत है व्यक्तिकत के आधार पर पड़ेंगे यानि कि तीनों के जो चार-चार भाग है वो पड़ेंगे तो देखो सामाने आधार पर राजस्तान की जलवायू को पांच भागों में बाटा गया है जिसका आधार वर्सा है ठीक है यानि कि राजस्तान का सामान्य वर्गी करन है वो चार भागों में पांच भागों में बाटा गया है और जिसका आधार जलवायू वर्सा है ठीक है अब देखो वो पांच भाग कौन से हैं वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ तो देखो जलवायू के परकार अब मैंने आपको बहुतिक वी बाग पढ़ाय थे बहुतिक वी बाग में मैंने आपको बताया था कि दोस्तों किसमे कितना परतिसत यानि कि कितने सेंटेमिटर वर्सा होती है ठीक है तो देखो एक तो है सुस्क कटी बंदिये और एक है अर्द सुस्क कटी बंदिये तो सुस्क कटी बंद में दोस्तों वर्सा होती है वो 0 से 20 सेंटिमिटर परति यानि कि एक साल में 0 से 20 सेंटिमिटर तक वर्सा होती है किसमें तो सुस्क कटी बंद में ठीक है और ये छेतर किसमें आता है तो ये मरुस्तल में आता है, ठीक है, दूसरा देखो, अर्दसुस के कटी बंदिये, इसमें आता है दोस्तो, 20-40 cm एर, ठीक है, यानि कि 20-40 cm वर्षा होती है, एक साल में, तो वो आता है अर्दसुस के कटी बंदिये में, ठीक है, ये भी आता है दोस्तो, मरुस्तल में, आप पर हो रही है तो यहां से 0 से 20 cm और 20 से 40 cm परती एर का इसमें मरुस्तल में आता है वर्सा ठीक है देखो उसके बाद में तीसरे नमबर पर आता है उपादर उपादर में दोस्तों 40 से 60 cm परती एर वर्सा होती है वो होती है दोस्तों अरावली में ठीक है उपादर छेतर आता ह किसमें अरावली के अंदर ठीक है उसके बाद में देखो आदर आदर का मतलब होता है 60-80 cm वर्षा परती साल यानि कि एक साल में 60-80 cm वर्षा जहां पर हो रही है वो कहलाता है दोस्तों आदर चेतर है और ये कौन से भाग में आता है तो ये मैदानी भाग में आता है ये पू अरती ये वर्षा होती है ठीक है और ये कौन से भोतिक परदेश के अंतर गताता है तो ये हाडुति का पठार के अंदर आता है ठीक है हाडुति के पठार को माल का पठार भी अपन बोल सकते है ठीक है हाडुति के पठार में कौन सी जलवायू रहती है तो अति आदर जलव जलवायू रहती है ठीक है यह तो गया दोस्तों जलवायू का सामने वर्गीकरत ठीक है अब देखो वर्गीकरत जलवायू वर्गीकरन तो देखो कोपेन का जलवायू वर्गीकरन देखो मैंने आपको तीन व्यक्तिगत जलवायू वर्गीकरन बताये थे कोपेन टिवार्थ हो और ठॉंट वेट ठीक है तो देखो सबसे पहले अपन कोपन कोपेन पढ़ रहे हैं ठीक है तो कोपेन का जलवायू वरगी करन तो देखो कोपेन के अनुसार राजस्तान को चार जलवायू प्रदेश में बाटा गया है और जिसका आदार है वो वनस्पति को माना है कोपेन इसके चल्वाइव वरगी करन का आधार क्या माना है? तो वनस्पति माना है, ठीक है? या आपको इसमें याद रखना है, वनस्पति माना है, ठीक है? देखो कौन-कौन से हैं, तो एक तो है A, यानि कि A, W फिर B, देखो, B के अंदर कौन-कौन से सब्द जोड़े हैं नहीं, तो W और S, W यानिकी मरुस्तल सुस्क, ठीक है, और S का मतलब स्टेपी, यानिकी छोटी गास, यानिकी अर्द सुस्क, ठीक है, अब देखो, A से क्या बन गया, A, W, B को दो भागों में बांट दिया, एक त तो देखो, B, W, H, W, ठीक है, और एक S का क्या हो गया, B, S, H, W, ठीक है, तो ये B को दो भागों में बांट दिया, तो चार तीन तो यह हो गए, ठीक है, और चोथा है C, C का हो जाएगा C, W, G, ठीक है, कोपेन ने चार भागों में बांटा है, जलवायू को, ठीक है, A, W, B B, W, H, W, B, S, H, W, और C, W, G, ठीक है, ये चार भागों में बांटा है, कोपेन ने राजस्तान की जलवायू को, ठीक है, अब देखो, मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ, ये चारो के चारो, ठीक है, देखो, सबसे पहले, दोस्तो, B, W, H, W, यानि कि सुस्क मरुस्तलिये की बात हो रही है, यहाँ पे, जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर पूरा का पूरा इसमें आ चुका है, बाडमेर भी है, विकानेर भी है, ठीक है, तो, देखो, सुस्क, चेतर की बात हो रही है, यहाँ पे, और B, W, H, W, कोपेन ने यह बाटा है, और यह जिरो फाइट, यानि कि मरुद्विद, वनस्पति को माना है यहां पे, तो मरुद्विद, यानि कि मरुद्विद के अंदर उगने वाले, यानि कि मरुस्तल में जो उगने वाले वनस्पति के आदार पर कोपे ने दोस्तों यह वर्गी करण किया है, तो BW, HW, तो जैसलमेर, विकानेर और बाडमेर का कुछ चेतर भी आता है उत्री चेतर, ठीक है, तो यह आएगा BW, HW में, फिर उसके बाद में देखो, अर्दसुस्क की मैंने आपको बताया था, अर्दसुस्क, तो अर्दसुस्क के अंदर BW, HW, यानि कि जोदपुर, पाली, जालोर, बाडमेर, नागोर, ठीक है, तो यह आएंगे दोस्तो, BSHW, यानि कि अर्दसुस्क चेतर में, और यहां पे BW, चोरी, BSHW, जलवायू पाई जाती है, ठीक है, उसके बाद में मैंने आपको बताया था, CWG, CWG यानि कि मैदानी भाग में होता है यह, ठीक है, यह जो जलवायू है, यह मैदानी भाग में पाई जाती है, मानसुनी जलवायू, उपादर चेतर कहलाता है, ठीक है, CWG, अब देखो, AW, यहां पे दोस्तों, आपको बास्वाडा का चेतर मिलेगा, ठीक है, इसमें सवाना वनस्पती पाई जाती है, ठीक है, तो यह कोपेन ने चार वर्गी करन किये थे, राजस्तान की जलवायू का, तो BW, HW, BS, HW, CWG, और AW, ठीक है, आप यह डाइगरम अगर माइन्ड में रखते हैं, तो दोस्तों, परिक्षा में, जैसे ही कोई जिला आएगा, तो आपको उटमेटिक है, वो इसमें पता चल जाएगा, ठीक है, AW है, वो दक्षिन भाग में है, CWG, पूर्वी भाग में, और BSHW, यह दोस्तों, अर्द सुस्क चेतर में, और BWHW, यह सुस्क चेतर में, ठीक है, यह हो गया दोस्तों, किसका, कोपेन का वरगी करन, अब देखो दोस्तों, AW चेतर में कौन सा आता है, तो AW सबसे नीचे नीचे पाय जाता है, तो देखो इसमें जलवायू, जलवायू है, वो आद्र और अति आद्र पाय जाती है, ठीक है, आद्र और अति आद्र, आद्र के अंदर मैंने आपको कितनी सेंटिमेटर वर्षा बताई थी, तो 60 से 80, ठीक है, और अति आद्र में 80 से 120, सेंटिमेटर वर्षा बताई थी मैंने इसमें और इसमें वनस्पति है वो सवाना वनस्पति पाई जाती है विस्तार इसका विस्तार है वो हाडोती चेतर यानि कि बुंदी को छोड़ कर इसमें वागड वागड चेतर इसमें आएगा बासवड़ा डूंगरपूर और जो जलवायू है वो दोस्तों दक्षिन भाग में पाई जाती है और इसमें वनस्पति सवाना पाई जाती है इसका विस्तार है वो हडोति चेतर में यानि कि बूंदी को छोड़ कर वांशवडा, डूंगरपूर, परताबगड और माउंटाबू ये चार्ज ले आते हैं दोस तो BW, HW यानि कि मैंने सुस्क मरुस्तल के बारे में आपको बताया था तो जलवायू जलवायू दोस्तों सुस्क मरुस्तली करन जलवायू पाई जाती है ठीक है वनस्पति दोस्तों इसमें मरुदबिद है ठीक है कौन सी वनस्पति है यहाँ पे मरुदबिद जिसको क्या बोलते हैं, जिरोफाइट से, क्या बोलते हैं, जिरोफाइट से, इसका जो विस्तार है, वो दोस्तों, जसलमेर और बिकानेर के अंतरगत आता है, ठीक है, और बार्डमेर का कुछ छेतर भी आता है, इसमें, तो BW, HW, यानि कि सुस्क छेतर है, इसमें जसलमेर, बिकान विशेस का है कि कम वर्षा वाला छेतर यानि कि 0-25 cm वाले छेतर के अंतरगते ये BWHW जलवायू आती है देखो मैंने आपको एक तो सामानिय के अंदर बताया था, सामानिय के अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि 0 से 20 और 20 से 40 तीक है और अब देखो कोपेन ने क्या क्या है कोपेन ने कर दिया 0 से 25 तीक है तो कम वर्षा वाला चेतर है 0 से 25 सेंटिमिटर जहां पर वर्षा होती है वो सुस्क मरुस्तली चेतर कहलाता है और कम वनस्पति यहां पर पाई जाती है यानि कि कंटिली वनस्प जिसकी जड़े गहरी चाल मोटी और पतियां छोटी होती है उसको कहते हैं दोस्तो जिरो फाइट्स ठीक है और इनको मरुद्विद भी बोलते हैं अपन ठीक है अब देखो उसके बाद में आती है बी एस एच डबलू बी एस एच डबलू में देखो जलवाईू मैंने आपक ऊलवाण को वाला छेतर ठीक है यानि कि अर्दसुष में पत्ति से पचास सेंटिमीटर वर्शा की बातो हो रही है दोस्तो कोपेन के नुसार तो जलवाईू यहाँ पर अर्दसुष का मरुस्तर लिए जलवाईू पाई जाती है और वनसपती है वो यहाँ पर इस्टेपी में सामिल होते हैं देखो और सिखावाटी का चेतर है और गगर यानि की गंगानगर ठीक है तो गंगानगर हनुमानगड का जो चेतर है वो भी दोस्तों इसके अंतरकत आता है बीस एचछ डबलू का ठीक है आपको आपके दिमाग में अगर वो डाइगराम उपर वाला अगर सैट है तो दोस्तों आप कोपेन की जलवाईू का वर्गी करन है वो आसानी से कर सकते हैं ठीक है देखो विशेस क्या है तो राजस्तान में कोपेन का सबसे बड़ा जलवाईू परदेश है कौनसा बी एस एच डबलू अर्दसुस के मरुष्त्लिये जलवाईू ठीक है उसके बाद में दोस्तों चोथी नमबर का आता है CWG तो मैंने आपको बताया था कि पूरवी राजस्तान ठीक है पूरवी राजस्तान की बात हो रही है दोस्तों यहाँ पे तो मैदानी चेतर की बात हो रही है तो CWG जलवायू उपादर ठीक है वनस्पती मानसुनी जलवायू ठीक है विस्तार विस्तार देखो ABCD यानि कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो ABCD क्या है तो अलवर भरतपूर दौलपूर करो ली ठीक है तो ये जो छेतर हैं ठीक है ये इसके अंतरगत आते हैं ये जो जले हैं RSTU पलस जैपूर ठीक है स्वाई मादवपूर आगया इसमें जो जले हैं वो सारे के सारे इसमें CWG छेतर में आते हैं ठीक है उदैपूर आगया इसमें राजसमंद आगया ठीक है तो यह ऐसे आपको याद रखना है सबसे पहले मैप को है मैंड में सेटे करो विशेश कहा है इसमें तो विशेश में देखो यह है जलवाईव परदेश कर्ची छित्र के लिए प्रशिद है यह है जलवाईव परदेश है वो करशी छेतर के लिए प्रदेश है क्योंकि यहां पर मैदानी भागे पाया जाता है बनास नदी, चंबल नदी जो छेतर है यह इसी के अंदर गत आता है ठीक है यह तो ओगया दोस्तों अपने कोपेन का वर्गी करन उसके बाद में देखो तिवार्थों का जलवाई वर्गी करन तो तिवार्थों का जलवाई वर्गी करन इसमें देखो राजस्तान की जलवाई को चार भागों में बाटा है तिवार्थों ने ठीक है आधार क्या माना है आधार माना है वर्षा ठीक है दक्षिन भाग के बारे में मनें बताया था आपको आद्र और अतियाद्र चित्र ठीक है और टिवार्थों ने उसका नाम भी क्या रखा है एडबलू रखा है ठीक है टिवार्थों ने भी उसका नाम क्या रखा है एडबलू और यहाँ पे जो उसत वर्सा है वो 100 cm के लगब होती है उसके बाद में देखो BWHW सुसक चेटर की बात हो रही है दोस्तों यहाँ पर देखो BWHW के अंदर दोस्तों लास्ट वाला W है यह हटा दिया किसने टिवार्थ होने तो क्या किया BWH तो यहाँ पर वर्षा ओसत क्या मानी गई है तीसरे नमबर का देखो, कोपेन ने क्या किया, कि अर्दसुस्क छेतर, यानि कि B-S-H-W, तो ये लास्ट वाला डबलू है, ये हटा दिया, किसने तिवार्थों ने, तो क्या बना दिया, B-S-H, ठीक है, वर्षा का, जो उसत वार्षिक वर्षा है, वो कितनी मानी है, तो 30 cm म ठीक है, C-W-G, तो कोपेन ने दिया, और टिवार्थों ने क्या दिया, C-A-W, ठीक है, और यहाँ पे ओसत वार्षिक वर्षा है, वो 70 cm मानी गई है, ठीक है, और इसमें कौन सा चेतर आता है, तो मैदानी चेतर, यानि की पूर्वी भाग इसमें आता है, ठीक है, अब दे क्या कर दिया, C-A-W, ठीक है, और जहाँ पे W लगावा था, वो पिवार्थों ने क्या कर दिया, हटा दिया, बाकी सारे के सारे इसमें सेम है, ठीक है, अब देखो, ठोंटवेट ने क्या किया, ठोंटवेट ने देखो, ठोंटवेट के नुशार राजस्तान की जलवायू को चार भागों में बाटा गया है ठीक है तो सब ने चार-चार भागों में बाटा है व्यक्तिकत आधार पे अब देखो आधार क्या माना है थोंट वेट ने तो तापमान वास्पिकरन और वर्षा ठीक है ये तीन माना है किसने थोंट वेट ने कोपेन ने क्या माना है तो द B और C, ठीक है, A को एक बार लिया, B को दो भागों में बाट दिया, और C को एक, ठीक है, तो यह ऐसे करके कोपे ने चार भागों बाटा है, और टिवार्थो ने भी सेम ऐसे ही किया है, थोंट वेट ने थोड़ा सा अलग किया है, थोंट वेट ने क्या किया है, कि यहां तो A A, B, C ले लिया और इधर थोंट वेट ने C, D और E ले लिया ठीक है अब सिरफ और सिरफ इसमें यही फरक है तो देखो आधार, तापमान, वास्पिकरण और वर्षा C से क्या बना दिया C, A, W यानि कि वास्पिकरण ज्यादा और D को दो बागों में बांट दिया सेम टू सेम, कोपेन ने बांटा था B को वैसे ही तो D, A, W और D, B, W ठीक है D, A, W और D, B, W E देखो E को क्या कर दिया, तो E, A, D ठीक है E, A, D यह कर दिया दोस्तों, मरुस्तल वाले छेत्र को, ठीक है तो C, D, E तो याद रखना है ठोंट वेट में और A, B, C याद रखना है आपको कोपेन और टिवार्थों में ठीक है अब आगे देखो, डाइगराम देखते है यह डाइगराम है दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले E, A, D E, A, D के अगरपन बात करें तो E, A, D में देखो सुस्क जलवायू ठीक है विश्तार छेत्र मैं ने आपको बताया जसल मेर बाड मेर ठीक है पस्मी जोधपुर जसल मेर बाड मेर और पस्मी जोधपुर इसके अंतरगत आता है सुस्क छेत्र में E, A, D में ठीक है अब उसके बाड में दोस्तों देखो इसमें अर्द सुस्क छेत्र की बात करें तो इसमें थोड़ा सा है वो चैंज कर दिया ठीक है चैंज क्या कर दिया इसमें तो इसमें चैंज कर दिया जलवायू है वो मिस्त्रित जलवायू और विस्तार विकानेर हनुमानगर गंगानगर चुरू तो ये कर दिया दोस्तों इसमें तो देखो EAD तो ये रहा और उसके बाद में दोस्तों DBW तीक है DBW इसमें लिखावा नहीं है DBW में जलवायू है वो मिस्तित जलवायू विस्तार बिकानेर हन्वानगर गंगानगर सूरू ये वाला छेतर इसने डी बी डबलू के अंदर कर दिया उसके बाद में देखो डी ए डबलू ये दोस्तों मद्दे छेतर ले लिया यानि कि पूरवी वाला जो छेतर है मैदानी चेत्र है वो पूरा का पूरा इसमें ले लिया है और जलवायू इसमें अर्दसुस का जलवायू पाई जाती है और विस्तार विस्तार में दोस्तों आपको देखो सरवादिक जिले हैं वो तीन चार और चार आठ दो दस जिले इसमें आते हैं तीक है स्वाइमादप डबलू में ठीक है किसने तो थौंट वेट ने लिए है उसके बाद में देखो C-A-W इसमें पूरा का पूरा हडोती छेतर ले लिया है ठीक है C-A-W ठीक है जलवाई हो इसमें सुस्क आद्र और उपाद्र ठीक है विस्तार हडोती यानि की बुंदी को छोड़ कर वागड औ और बाउन टाबू छेतर है ठीक है यह ले लिया दोस्तो C-A-W में ठीक है किसने ठोंट वेट ने अब देखो दोस्तों यहाँ पर मैंन चीज है वह आपको इसमें बता देता हूं D-A-W ठोंट वेट का सबसे बड़ा जलवायू परदेश है D-A-W जो कौन सा वाला छेतर है जो पूरवी वाला और दक्षनी वाला छेतर भी इसमें आता है ठीक है सिवाए हडोती के पठार को छोड़ कर देखो वेक्तिगत वेग्यानिक जलवायू वरगी करण में ठोंट वेट का वरगी करण सरवादिक मानने जलवायू वरगी करण है ठीक है तो सरवादिक मानने पें तीन बागों में बटा गया था, कोपेन, टिवार्थो और थोंट वेट को, थोंट वेट, ठीक है, इन तीनों का वर्गी करणमा ने आपको बता दिया है, कल अपन दोस्तों जलवाईू में ही आगे के दो टोपिक थे, वो पढ़ेंगे, कल अपने जलवाईू भी कंप्ल करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकिसन आपके पास पहुंचती रहे, मिलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में, जैहिंद, जैभरत.